नमस्कार साथियों, जन कल्याण ऐप पर बहुत से साथियों को सर्वे का कार्य करना है। अब किन किन साथियों को जन कल्याण ऐप पर सर्वे करना है, जन कल्याण ऐप कैसे अपने सिस्टम में इंस्टॉल करनी है, जन कल्याण ऐप आपको कहाँ मिलेगी, जन कल्याण ऐप पर आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मैं RAM NIwas MEHRA देने वाला हूं। तो वीडियो शुरू करने से पहले साथियों मेरा आपसे छोटा सा निवेदन रहेगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार के महत्वपूर्ण कंटेंट जो आपकी समस्याओं के समाधान करते हैं उनको सबसे पहले मैं चैनल पर आपकी सेवा में प्रेषित करता रहता हूं। तो चलिए साथियों देखते हैं हम कि जन कल्याण ऐप से सर्वे कैसे करेंगे और किन किन साथियों को इन पर इस पर सर्वे करना है, आपसे क्या क्या सवाल पूछे जाएंगे, संपूर्ण जानकारी। तो उसके लिए जन कल्याण ऐप को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपके सिस्टम में जो प्ले स्टोर होता है उस प्ले स्टोर पर आपको जाना है। तो जैसा कि प्ले स्टोर का आइकन आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ऐसा ही आइकन आपके सिस्टम में भी मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपके सामने खुलकर आ जाएगी। अब आपको यहाँ एक सर्च बार दी होती है, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल का कीपैड एक्टिव हो जाएगा। अब आपको यहाँ लिखना क्या है, जो आपको सर्च करना है, जिस जगह यहाँ सर्च करना है आपको यहाँ लिखना क्या है, जैसा मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है आपको यहाँ लिखा मिल रहा होगा Jan Kalyan app Rajasthan, same to same आपको ये लिख लेना है। उसके बाद आपको फिर उसे सर्च करना है। जैसे आप उसे सर्च करेंगे आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन खुलकर आ जाएगी। आपको जन कल्याण ऐप जो है उसका लोगो यहाँ पर इस तरह से दिखाई देगा, उसका नेम भी आपको दिखाई देने लग जाएगा। आपको अनावश्यक ऐप अपने सिस्टम में डाउनलोड करने की आवश्यकता नहीं है, आपको सिर्फ जो मैं बता रहा हूँ उसी ऐप को अपने सिस्टम में डाउनलोड करना है। तो आपको ये आइकन देख लेना है। जैसा कि मैं कह रहा हूँ आपसे कि जो है आपको अनावश्यक ऐप इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं है, आपको इस तरह का आइकन जो यहाँ दिखाई देगा वही ऐप इंस्टॉल करनी है। भले ही वो ऊपर आपको यहाँ मिल जाए, अगर ऊपर नहीं आती है तो आप अपने मोबाइल की स्क्रीन को स्क्रॉल अप और डाउन करके इसे देखिएगा, और जब ये ऐप आपके सामने आ जाए तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह की इन्फॉर्मेशन खुलकर आएगी। अब आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा इंस्टॉल का, तो आपको यहाँ इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे जो ऐप की डाउनलोडिंग प्रोसेस है वो प्रारंभ हो जाएगी। तो आपको कुछ टाइम वेट करना है जब तक ऐप इंस्टॉल पूरी तरीके से आपके सिस्टम में ना हो जाए। इंस्टॉलेशन इसका कंप्लीट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आपको वेट कर लेना है। जब ऐप पूरी तरह से इंस्टॉल होगी तो इस तरह से प्रक्रिया आपके साथ करेगी। अब आपकी ऐप रेडी है आप कार्य करने के लिए, ऐप का जो इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। जैसा आपको यहाँ लिखा दिखाई भी मिल रहा होगा।
इंस्टॉलेशन कंप्लीटेड। तो इस तरह आपको अभी लिखा मिल जाएगा। अब आप चाहते हैं कि इस ऐप को सीधे यहाँ से ओपन करना चाहते हैं और यहीं से कार्य करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल करवाया हुआ है ओपन का, तो आप यहाँ क्लिक करके डायरेक्ट इस ऐप को ओपन भी कर सकते हैं। परंतु यदि आप यहाँ से नहीं चाहते हैं इस ऐप को ओपन करना, दूसरी जगह से जहाँ आपके अन्य ऐप रखे हुए हैं वहाँ से ओपन करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको उस यहाँ से क्लोज कर देना है अपने सिस्टम को। इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आपकी ऐप कहाँ रखी हुई है उनको ओपन करना है, तो जि जो जो भी ऐप आपका सिस्टम में होगी उनकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ डिस्प्ले हो जाएगी। अब आपको ढूंढ लेना है कि जन कल्याण ऐप आपके सिस्टम में कहाँ पर आया है। जैसे मेरे सिस्टम में यहाँ पर अवेलेबल है जन कल्याण ऐप, तो आपको भी ऐसे ही मिल जाएगा। अब आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब इस तरह से जन कल्याण ऐप आपके सामने खुलेगी और आपसे ये कुछ परमिशन मांगेगी, तो आपको यहाँ अलाउ पर क्लिक कर लेना है। तो जो जो भी परमिशन यहाँ ऐप मांगती है उन सभी को आपको अलाउ कर देना है। फिर आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, तो आपको इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐप इस तरह से खुलकर आ जाएगी। अब आपका कार्य यहीं से प्रारंभ हो जाता है साथियों। तो यहाँ आपको मिल जाएगा फेस टू फेस सर्वे का ऑप्शन, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह से ऐप खुलकर आपके सामने आ जाएगी। तो आपको सबसे पहले आपका नेम एंटर करने के लिए यहाँ कहा जा रहा है, तो आप आपका नेम यहाँ एंटर कर लीजिएगा। उसके बाद आपको आपके मोबाइल नंबर एंटर करने के लिए कहे जा रहा, यहाँ कहा जा रहा है, तो आप मोबाइल नंबर जो भी आपने गवर्नमेंट रिकॉर्ड में दे रखे हैं वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर एंटर कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे राजस्थान में जितने भी डिस्ट्रिक्ट है उनकी इन्फॉर्मेशन खुलकर आपके सामने यहाँ आ जाएगी। तो आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं वो डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सर्वेयर कैटेगरी सेलेक्ट करने के लिए यहाँ कहा जा रहा है। तो साथियों मैंने वीडियो के आरंभ में आपको बताया था कि बहुत से साथियों को सर्वे करना है, तो कौन-कौन से साथियों को सर्वे करना है वो अभी आपको यहाँ क्लियर हो जाएगा। तो ये सर्वेयर कैटेगरी पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे अब इतने लोगों को या इतने साथियों को हमारे जो है सर्वे का कार्य करना है। किन किन को करना है, आंगनबाड़ी वर्कर्स को करना है, आशा सहयोगिनी को करना है, महात्मा गांधी मोटिवेटर जो है उनको करना है, नरेगा मेट है, अदर वॉलेंटियर है, राजीव गांधी युवा मित्रा है, राजीव राजीविका सखी है, शहरी रोजगार गारंटी मेट है, विद्यालय असिस्टेंट है। ये जो साथी है इस सर्वे का कार्य करेंगे। तो आप कौन सी सर्वेयर कैटेगरी में आते हैं वो आपको यहाँ चुनना होगा। जैसे कि मैं विद्यालय सहायक का जो विद्यालय सहायक हूँ या विद्यालय सहायक हूँ, तो मैंने यहाँ विद्यालय असिस्टेंट सेलेक्ट कर लिया है। ऐसे डिपेंड करेगा आपके ऊपर कि आप कौन सी सर्विस कैटेगरी में आते हैं। ये सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ फिलअप कर लेंगे। जैसा जो प्रक्रिया मैंने बताई है आपको उस प्रक्रिया को अपनाते हुए सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ फिलअप कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ सबसे नीचे ऑप्शन मिलेगा रजिस्टर का, तो आपको इस रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है।
जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे, इस तरह की इंफॉर्मेशन ऐप आपके सामने लेकर आएगी। अब आपको यहाँ बताया जाएगा सर्वेयर रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल, मतलब आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल हो चुका है। तो अब आपको यहाँ ओके का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे, इस तरह का फेस टू फेस सर्वे करने हेतु पेज आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। तो इस तरह से साथियों आपको जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो जन कल्याण ऐप पर करना है। अब आप बारी आती है कि आपको इस ऐप से सर्वे कैसे करना है, तो उसके लिए आपको ये पेज आपके सामने ओपन होकर आ चुका है। तो आप जिससे भी फेस टू फेस सर्वे करने जा रहे हैं, जिस भी व्यक्ति का फेस टू फेस सर्वे करने जा रहे हैं, उसका नेम आपको पूछना है, नेम यहाँ लिख देना है, उनके मोबाइल नंबर आपको यहाँ लिख देने हैं। उसके बाद जिला सेलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ कहा जाएगा, तो आप यहाँ क्लिक कीजिएगा। जिस भी ज़िले से वो बिलोंग करता है, मतलब जहाँ आप कार्य कर रहे हैं, जो ज़िला आपने सेलेक्ट किया है, निश्चित ही उस ज़िले को, ज़िले में ही आप सर्वे कर रहे हैं, तो ज़िला आप यहाँ से चयन कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ लिंग चयन करने के लिए कहा जाएगा, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। भाई आप किसका सर्वे कर रहे हैं, फीमेल का कर रहे हैं, मेल का कर रहे हैं, अदर का कर रहे हैं या ट्रांसजेंडर का कर रहे हैं, तो आप यहाँ से उचित ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब जिसकी, जिसका भी आप सर्वे कर रहे हैं उसकी आयु कितनी है, वो आयु की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ देनी होगी। तो इसके लिए भी आपको यहाँ सेलेक्ट बॉक्स दिया हुआ है, तो आप यहाँ क्लिक कीजिएगा। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे, भाई 18 वर्ष तक है, 18 से 25 वर्ष है, 25 से 35 वर्ष है, 35 से 45 वर्ष है, या 45 से 50 वर्ष है, या 50 से अधिक है। तो आपको यहाँ आयु सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है, तो आप यहाँ आयु सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ कहा जा रहा है कि व्यवसाय उनका क्या है, तो इसके लिए भी आपको सेलेक्ट बॉक्स दिया हुआ है। तो आप आपके सामने यहाँ बहुत सारे व्यवसाय खुलकर आ जाएंगे। तो इसमें से जो भी व्यवसाय संबंधित व्यक्ति का है जिसका सर्वे आप कर रहे हैं, जैसे मान लो कि मैं एक महिला का कर रहा हूँ, वो गृहिणी है, तो मैंने यहाँ गृहिणी सेलेक्ट कर लिया है। अब आ, आते हैं हम आगे की ओर साथियों, तो यहाँ हमें बताया जा रहा है या हमसे जानकारी मांगी जा रही है। पहला क्वेश्चन क्या पूछना है आपको, जिस, जिसका भी आप सर्वे करने जा रहे हैं उनसे आपको पहला क्वेश्चन क्या पूछना है, क्या आपने महंगाई राहत कैंप में जाकर रजिस्ट्रेशन करवाया है? तो वो आप संबंधित व्यक्ति से पूछेंगे, या तो वो येस में आंसर देगा या नो में देगा। तो मान लो कि नहीं गई है, गृहिणी है, वो नो में भी आपसे आंसर दे सकती है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आप पूछेंगे संबंधित व्यक्ति से, वो ये क्वेश्चन क्या पूछना है आपको, क्या आपने राजस्थान सरकार की किन्हीं योजना का, किन्हीं योजनाओं का लाभ उठाया है? तो राजस्थान सरकार द्वारा जो योजनाएं चलाई जा रही है उनमें से किसी भी योजना का लाभ संबंधित व्यक्ति ने उठाया है, तो वो यस और नो में आपको आंसर उनसे लेना है। तो मान लो कि मैं जिसका भी रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ उन्होंने उठाया है, यस में मुझे आंसर दिया है, तो आपको यहाँ यस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद अगली और बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आपसे यहाँ चाही जाएगी, आपको ये पढ़ के उनको सुनाना है, जिस भी व्यक्ति का आप सर्वे करने जा रहा है जा रहे हैं उनको ये पढ़कर सुनाना है।
कि श्री अशोक गहलोत मुख्यमंत्री राजस्थान वर्ष 2030 तक राजस्थान को देश का नंबर वन राज्य बनाना चाहते हैं, जिसके लिए समाज के विभिन्न वर्गों से सुझाव आमंत्रित करके राज्य का विजन 2030 दस्तावेज तैयार किया जा रहा है। राजस्थान को वर्ष 2030 तक देश का अग्रणी राज्य बनाने के लिए आपका सुझाव क्या है? आपसे आपको संबंधित व्यक्ति से उसके सुझाव पूछने हैं, जो भी वो सुझाव देता है वो सुझाव आप यहाँ पर दर्ज करेंगे। इस बात को आपको ध्यान में रखना है कि आप ये पढ़कर उन्हें बता देंगे, ऊपर जो लिखा गया है ये पढ़कर आप उन्हें समझाएंगे इसके बारे में। समझाने के बाद वो जो सुझाव देते हैं वो सुझाव आपको यहाँ लिख देने हैं। फिर आपको सबसे अंत में ऑप्शन मिल जाएगा सबमिट का, तो आपको सारी जानकारियाँ फुलफिल करने के बाद यहाँ जो सबमिट का ऑप्शन आपको मिल रहा है, इस सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह की इन्फॉर्मेशन खुलकर आएगी, इन्फॉर्मेशन सेव्ड सक्सेसफुली, मतलब आपने जो सर्वे किया है एक व्यक्ति का आपका सर्वे का कार्य पूरा हो चुका है, यहाँ से क्लियर हो जाता है। तो अब आपको यहाँ ओके का ऑप्शन मिलेगा, आप ओके पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे फिर से आपके सामने ये ब्लैंक फॉर्म खुलकर आ जाएगा। तो अब आपको फिर जो प्रक्रिया मैंने बताई है इसी प्रक्रिया को अपनाते हुए किसी दूसरे व्यक्ति का सर्वे करना है, उनके फीडबैक लेने हैं और यहाँ, यहाँ फुलफिल इस फॉर्म को फुलफिल करना है। उम्मीद है साथियों जानकारी आपको अच्छी लगेगी और जानकारी आपको अच्छी लगे तो इस जानकारी को हमारे प्रत्येक साथी तक पहुंचाने का कष्ट कीजिएगा। और साथ में आप वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं साथियों, तो आप वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के नवीन और अहम अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।